साइबर ठग जिस तरह से लोगों को ठग रहे हैं, उसका आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते। साइबर ठग अब इस तरह से फ्रॉड कर रहे हैं कि लोगों को पता भी नहीं चलता और उनका बैंक अकाउंट जीरो हो जाता है। साइबर ठग कभी कॉल करके तो कभी घर की चौखट पर पहुंचकर लोगों को लूट रहे हैं और ना जाने कितने लोगों को चूना लगा रहे हैं। महादेव ऐप भी उसी में शामिल है, उसके जरिए भी सैकड़ों लोगों के साथ धोखाधड़ी हो रही है। आज के समय में ऑनलाइन लेन देन बढ़ने के कारण बैंकिंग फ्रॉड का खतरा तेजी से बढ़ गया है। ग्राहकों को इससे बचाने के लिए आरबीआई की ओर से समय-समय पर गाइडलाइन जारी की जाती है, जिन्हें फॉलो करके आप आसानी से बैंकिंग फ्रॉड के खतरे को कम कर सकते हैं। लेकिन फिर भी बहुत से लोग इसके शिकार हो जाते हैं। बता दें कि जब भी बैंक में खाता खोला जाता है तो बैंक की ओर से इंस्टेंट अलर्ट की सुविधा आपको दी जाती है। इसका फ़ायदा यह होता है कि जब भी बैंक से कोई लेन देन होता है तो आपको तुरंत मैसेज आ जाता है। इस वजह से आप हमेशा आपको बैंक खाते में मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को अपडेट रखना चाहिए। देश में जितनी तेज़ी से डिजिटल ट्रांजैक्शन बढ़ रहे हैं, उतनी ही तेज़ी से फ्रॉड के मामले भी बढ़ रहे हैं। बीते साल इस मामले में और भी बढ़ावा देखने को मिला है। 2022 और 23 में बैंकिंग क्षेत्र में धोखाधड़ी के मामले बढ़कर 13,530 हो गए। साइबर ठग से सतर्क रहने के लिए सरकार ने अननोन कॉल्स नहीं उठाने के लिए कहा है। आपको बता दें कि ठग पहले अननोन कॉल्स करते हैं, फिर एक कोड डायल करने को कहते हैं और जैसे ही कोड डायल कर देते हैं और साइबर ठग का काम हो जाता है। ये सब बहुत से लोगों के साथ हो रहा है। साइबर ठग लोगों की जिंदगी भर की कमाई पर हाथ साफ कर रहे हैं और उनको लूट रहे हैं। कहावत है ना, सावधानी हटी और दुर्घटना घटी। जी हाँ, साइबर ठग आपको लुभावने ऑफर देकर नंबर अपडेट करने को कहकर कॉल करते हैं और अपने जाल में फंसा लेते हैं और अपना हाथ साफ कर लेते हैं। इससे हर रोज कोई ना कोई फंस जाता है। ज़्यादातर लोगों को इस बारे में पता भी नहीं है, इसलिए उन्हें झांसे में लेना उनके लिए आसान होता है। आसान शब्दों में हम आपको बताएं तो आप मान लीजिए आपके घर पर कोई डिलीवरी वाला आता है और आपसे कहता है आपका पार्सल आया है, कैश ऑन डिलीवरी। आप मना कर देते हैं तो साइबर ठग आपके फ़ोन पर कैंसिल कोड भेजता है। जैसे ही आप वो कोड डिलीवरी वाले को दे देते हैं और आपका अकाउंट तुरंत ही खाली हो जाता है। इससे बचने का एक ही तरीका है, वो तरीका है कि आप बस सावधानी बरतें, सतर्क रहें, नहीं तो जिंदगी भर का पछतावा हो सकता है। किसी भी तरह का ओटीपी शेयर ना करें, किसी भी तरह का कोड डायल ना करें या किसी भी तरह का टेक्स्ट मैसेज का जवाब ना दे। फेसबुक, व्हाट्सएप से या फिर इंस्टाग्राम से शॉपिंग ना करें, क्योंकि इन साइट से ठगी होने की ज़्यादा संभावना होती है।
अनजान नंबर से भेजे गए लिंक को ओपन करके ना देखें, डिलीवरी बॉय के सामने ही पार्सल खोलकर देखें, तभी आप इस तरह के फ्रॉड से बच सकते हैं। नहीं तो आप भी किसी साइबर ठग के चंगुल में फंस सकते हैं और आपकी मेहनत पर पूरी तरह से पानी फिर सकता है।